तो गाइस अगर आप भी YouTube पर वीडियो अपलोड करते टाइम अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मिस्टेक करते हो ना, तो आपकी एक मिस्टेक की वजह से आपका Channel Delete हो सकता है। बहुत सारे भाइयों का चैनल इस मिस्टेक की वजह से डिलीट हो गया है और वो आज रो रहे हैं। तो मैं नहीं चाहता हूं कि आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो, क्योंकि एक छोटी सी मिस्टेक हमारे चैनल को बर्बाद कर सकती है। मैंने जब अपने सब्सक्राइबर को चैनल को चेक किया, जब मैं उनकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गया तो मुझे सेम वही प्रॉब्लम देखने को मिली। तो मैंने सोचा आपको भी इस बारे में बताया जाए, कहीं आप भी ये एक मिस्टेक ना कर रहा हो अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसकी वजह से आपका चैनल भी कहीं टर्मिनेट ना हो जाए। जब मैं आपको इस मिस्टेक के बारे में बताऊंगा ना, तो आपको ये एक छोटी सी मिस्टेक लगेगी, बट ये छोटी सी मिस्टेक आपके लिए बहुत बड़ी मिस्टेक बन सकती है। तो चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बात कर लेते हैं चैनल प्रमोशन की। चैनल पर चैनल प्रमोशन चल रहा है, अगर आप लोग चैनल प्रमोशन भाग लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे एक अच्छी सी प्यारी सी comment कर देना, हो सकता है अगला नाम आपका आ जाए। और जो भी विनर बनता है ना, उसके चैनल की लिंक मैं telegram चैनल पर दे देता हूँ।
तो चलिए गाइस देखते हैं आज का हमारा चैनल प्रमोशन का विनर कौन होता है। तो फाइनली चैनल का नाम है महेश टेक सोल्यूशन।
तो हाँ गाइस, ये छोटी सी मिस्टेक आखिर है क्या जिसकी वजह से बहुत सारे भाइयों का Channel Delete हो गया है। तो देखो गाइस, साइड में मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। बहुत सारे बंदे क्या करते हैं ना, जब वो अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं, अपलोड करने के बाद अब वो डिस्क्रिप्शन में जो कवर टॉपिक डालते हैं ना, मतलब कीवर्ड जो डालते हैं, अब उन्होंने कीवर्ड के आगे अगर कोमा यूज़ कर लिया, ठीक है, जैसे मान लो टैग, हम टैग डालते हैं, टैग में हमें कोमा लगाना होता है आगे, अब वही टैग्स उठा के उन्होंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया और कोमा को नहीं हटाया, तो वो आ जाता है मिसलीडिंग में, ठीक है। अब मिसलीड कर रहा हो आप, YouTube को मिसलीड कर रहे हो, तो इसकी वजह से YouTube आपको सजा दे सकता है और YouTube आपको बिना बताए आपकी इस छोटी मिस्टेक के कारण आपके चैनल को डिलीट कर सकता है। और ये बहुत सारे बंदों के साथ हो चुका है। और दूसरी जो मिस्टेक यहाँ पर एक और होती है, हैशटैग, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, इस तरह से भर भर के हैशटैग डाल देते हैं। अब यहाँ पर जो लिमिट होती है डिस्क्रिप्शन में हैशटैग की जो लिमिट होती है, YouTube ये नहीं कहता है कि आप अपनी वीडियो में हैशटैग यूज़ नहीं कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो, बट उसकी लिमिट है ना वो पंद्रह लिमिट है, आप इससे ज़्यादा हैशटैग नहीं यूज़ करोगे, वो आ जाएगा मिसलीड में, ठीक। अब आपको करना क्या है, जैसे मान लो आपने अगर अपनी वीडियो में बहुत ज़्यादा कीवर्ड को यूज़ किया है, तो कीवर्ड यूज़ करने से कुछ नहीं होता है। YouTube खुद कहता है कि आप अपने जो टाइटल होता है ना वीडियो का, उससे रिलेटेड कीवर्ड आप अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको जो भी कीवर्ड यूज़ कर रहे हो ना, उसके आगे आपको कोमा नहीं लगाना है। और एक बात और गाइस, बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, अब उनकी गलती नहीं है, बहुत सारे यूट्यूबर ने इस तरह से बताया है कि आप अपने वीडियो में डिस्क्रिप्शन में इस तरह से कीवर्ड को यूज़ कर सकते हो, तो मिसलीड करके कुछ बता देते हैं, जिसमें होता है क्या ना, ये कीवर्ड हमारी वीडियो को वायरल करने में मदद तो कर देते हैं, बट इससे आगे प्रॉब्लम तो हो सकती है ना, आपका चैनल कभी भी डिलीट हो सकता है। तो ये आपको नहीं करना है। तो इसी का मतलब बहुत सारे बंदे फ़ायदा उठाते हैं, तो वो अपनी वीडियो में कुछ ऐसा मिसलीड कर देते हैं जिससे YouTube को लगता है कि इनके वीडियोस के अंदर मिसलीड मेटा डेटा है, और उसके कारण YouTube क्या करता है ना, बिना बताए आपका चैनल को डिलीट कर देगा। तो अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करा जाएगा ये जान लो। अगर आपने, ठीक है, पहले से बहुत सारी वीडियो में इस तरह से आपने मिसलीड किया हुआ है, यानी कि आपने कीवर्ड बहुत सारे भरे हुए हैं और आपने वीडियो कुछ और है उससे अलग ही आपने कीवर्ड को यूज़ किया हुआ है आपने सोचा यार इस तरह से मैं यूज़ करूँगा तो मेरी वीडियो वायरल हो जाएगी, तो ये गलत तरीका है। अब आप यहाँ पर करोगे क्या, अब इसको आपको सॉल्व कैसे करना है, इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना है। देखो आपको क्या करना है, दिन में आपको थोड़ा सा टाइम देना है, आपको एक वीडियो लेना है, उसके एडिट में जाके आपको डिस्क्रिप्शन में जाके, और अगर आपने हैश मतलब आपने हैशटैग बहुत ज़्यादा भरे हैं तो आपको पंद्रह हैशटैग कर देने हैं। और आपने अगर वहाँ पर कीवर्ड जो होते हैं ना, जो हम कवर टॉपिक यूज़ करते हैं, यानी कि जो कीवर्ड यूज़ करते हैं डिस्क्रिप्शन में, उसमें आपको क्या करना है, सिंपली आपको उनमें से आपको ऐसे कीवर्ड को यूज़ करना है जो आपको टाइटल से रिलेटेड हो, यानी कि टाइटल से मिलते जुलते हों। और अगर आपने उन कीवर्ड के आगे देखा कि मतलब मतलब कोमा लगा है, तो आपको क्या करना है, उन कोमा को सारों को हटा देना है। मेरे साथ भी यही होता था इस मैंने पहले मैं ये नहीं देखता था, मैं अपनी वीडियो में क्या करता था ना, स्टार्टिंग में मैं इस तरह से जो मतलब टैक्स डालता था वही टैक्स अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देता था, उसमें कोमा लगे होते थे, मुझे इस बारे में नहीं पता था। जब मुझे पता चला ये तो मिसलीड मेटा डेटा में आता है, तो यार मैंने क्या करा ना, सभी वीडियो को टाइम दिया, सभी वीडियो को टाइम देकर और उनके डिस्क्रिप्शन में जाके मैंने इस चीज़ को चेंज किया। तो आप भी इस चीज़ को अपने वीडियो में जाके जरूर कर लेना, वरना आपको आगे चल के प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइस अगर आज की ये जानकारी आपको पसंद आई हो ना, तो इस वीडियो को फटाफट लाइक कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना ताकि उनको भी इस बारे में पता चले। और चैनल पर अगर पहली बार आना, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर देना। तो फिर मिलता हूँ इसी तरह की और एक ही यूजफुल वीडियो के साथ।